इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं एक हजार आठ श्री आदिनाथ दिगंबर जैन मंदिर, आर के कॉलोनी, भीलवाड़ा, राजस्थान।
नीति हमें सिखाती है कि हमें विवादित व्यक्तियों से और विवादित बातों से बहुत दूर रहना चाहिए, क्योंकि विवादित बातें और विवादित व्यक्ति आपके जीवन का आनंद भंग कर देते हैं। जो एक फ्लो चलता रहता है लाइफ का फ्लो, वो जो विवादित चीज़ें आती हैं आपकी लाइफ का फ्लो समाप्त हो जाता है, आनंद जो है वो ज़ीरो हो जाता है, ज़ीरो। <clears throat> तो क्यों ना अपन एक अपने आप का सिस्टम चेंज करें। क्या सिस्टम करें? जब भी कोई विवादित व्यक्ति मिले या जब भी कोई विवादित बात करे, अपन मूड चेंज करें, <clears throat> अपन अपना मूड चेंज कर लें। जैसे अपन रेडियो होता था, उसमें जैसे कुछ यहाँ वहाँ की बातें चालू हुई, ऐड चालू हुई और अपन ने उसको तिरानवे पॉइंट पाँच, अट्ठानवे पॉइंट चार आपकी फरमाइश चेंज कर लेते हैं, चैनल चेंज कर लेते हो आप लोग। ऐसे अपने अंदर की चैनल चेंज कर लो। जब कोई व्यक्ति विवादित बात करे या फिर विवादित व्यक्ति मिल जाए, अपना मूड चेंज कर लो। ऐसा करने से आपके जीवन की शांति बनी रहेगी। और मेरा तो मानना है कि शब्दों को अपना मानना ही क्या, शब्द अपने है ही नहीं। किसी ने आपसे कहा कि तुम पागल हो, कोई व्यक्ति आपसे कह रहा तुम पागल हो, तुम चोर हो, तुम डाकू हो, तो उसको जवाब मत दो, क्योंकि अगर तुम हो तो सही कह रहा है और तुम नहीं हो तो विकल्प क्या करना। आप उसके शब्दों को अपना मान के रख लेते हो, इसलिए दुखी रहते हो। आज की नीति इसी विषय इसी विषय पर है। हमको शब्दों को अपना नहीं मानना चाहिए, वहीं छोड़ के जाना चाहिए, वहीं छोड़ के जाना चाहिए। किसी व्यक्ति ने आपको गाली दी और आपने नहीं ली तो गाली उसकी। किसी व्यक्ति ने आपको सौ का नोट दिया, आपने नहीं लिया तो किसका हुआ? <clears throat> किसका हुआ? उसका हुआ ना। बस इतना सा सीखना है। अगर कोई आपको अपशब्द कह रहा है, कोई विवादित बात कह रहा है, आप नहीं सुनोगे तो वो आपका उससे कोई सरोकार नहीं है, सुन लोगे तो आप उसमें लीन हो जाओगे। इसलिए विवादित व्यक्ति और विवादित बात, इन दो चीज़ों से अपने जीवन में दूरी बना के रखें। आज की नीति यही कह रही है कि ओम इग्नराय नमः का नया वर्जन क्या है।
लोग पूछते ना कि भाई महाराज जी बहुत हो गया, ओम इग्नोराय नमः के बाद क्या करें? तो बोले घोर इग्नोराय नमः। अब उसके बाद क्या करें? घनघोर इग्नोराय नमः। इससे भी काम ना बने तो तो आज की नीति समझ लेना, इससे काम बन जाएगा। क्योंकि ये पंचम काल है, कली काल है, यहाँ हर दिन एक नया सांप ऐसा पैदा होता है जिसके जहर का कोई दवा नहीं है। ऐसे नए नए लोग पैदा होते हैं जिनके जहर कोई कोई दवा नहीं है, तो उनके लिए क्या करोगे? उनके लिए ओम इग्नोराय नमः सबसे बेस्ट मेडिसिन है। आज की नीति कह रही है कि वाद विवाद होने पर या किसी के भड़काने पर, वाद विवाद होने पर या फिर किसी के भड़कने पर सबसे पहले सामने वाले की पूरी बातें सुन लें, फिर सोचे ओम इग्नोराय नमः, पागल है साला। जब कोई आपसे वाद विवाद करे या आपको भड़क आपके ऊपर भड़के, ऐसी बात कहे जो भड़काने की हो, तो पूरी सुन लें, क्योंकि वो खाली नहीं होगा ना तो बार बार बोलेगा वो। एक बार खाली होने दो, जब वो खाली हो जाए फिर सोचना ओम इग्नोराय नमः, पागल है साला, कुछ भी कहता रहता है, उससे कहना नहीं, सोचना पागल है साला। ऐसा करने से आपके अंदर शांति बनी रहेगी, और जीवन में अगर शांति बनी रहे उससे बड़ा कुछ भी नहीं। जिसके पास शांति है वो रोड में सोकर के भी अरबपति है, जिसके पास शांति नहीं है वो महलों में भी गरीब है। हम लोग इंदौर में थे तो सुबह सुबह जंगल की ओर जा रहे थे। जब जंगल की ओर जा रहे थे तो एक व्यक्ति शराब नहीं पिया था, बढ़िया कलर का रंग का चद्दर, रोड के फुटपाथ पर अपना थैला रखा सिर के नीचे और फुटपाथ पर सो रहा चादर ओढ़ के। मैं रुका, उसको देखा, उसके ठीक सामने एक महल था, उसको भी देखा। मुझे लगता था कि वो महल में जो सो रहे हैं एसी में, उससे ज़्यादा नींद आ गई अच्छी किसको? जो फुटपाथ पे लेटा है उसको ज़्यादा अच्छी नींद आई होगी, क्योंकि उसके जीवन में शांति है। आपके जीवन में कितनी शांति है उतने हिस्से में आप इंसान हो, और शांति नहीं है तो आप इंसान नहीं हो। देखो आप बेचारे जानवर पक्षी दिन भर घूमते सिर्फ पेट भरने के लिए, और आप भी दिन भर घूमते हो सिर्फ पेट भरने के लिए, और अगर शांति नहीं है तो तुम में और उन जानवरों में कोई अंतर नहीं है। मेरा ये मानना है कि वाद विवाद की स्थिति से दूर रहना चाहिए।
अगर आपको लगता है कि हमारे भावों की विशुद्धि जा रही है, जीवन की शांति जा रही है, बैक हो जाओ भाई, बाहर निकल जाओ। ऐसे लोगों के साथ नहीं रहना, ऐसे लोगों के पास नहीं रहना, ऐसे लोगों को पास में मत रखना। कुछ नहीं हो तो भी विवाद का वो बिना बात का विवाद कर देगा। <clears throat> अरे यार टमाटर महंगे हो गए यार, अच्छा तो क्यों महंगे हो गए, इस बात पर डिस्कशन चालू होगा, फिर बात पहुंच जाएगी बी जे पी और कांग्रेस तक, हिंदू मुसलमान तक, इंडिया पाकिस्तान तक। बात होती है कि गलत क्या है और समाप्त होती है गलत कौन है। तो क्यों अपन इन वाद विवाद में पड़े। ओम इग्नोराय नमः। कभी भी ध्यान रखना, अगर कोई आपसे चार बातें कह रहा है तो उसको जवाब में दो बातें कहने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्या सोचना, पागल है साला, कहना कुछ नहीं, तुमने बोला तो गए। <clears throat> अगर तुमने बोला तो वाद विवाद हो जाएगा, बोलो नहीं। देखो ऐसा है कि सबसे ज़्यादा कीमती कोई चीज़ है दुनिया में, उसका नाम है अपनी मेंटल पीस। उससे कीमती कोई चीज़ नहीं है। अगर आपको मानसिक शांति है तो आपसे बड़ा अमीर कोई नहीं है। तो उस मानसिक शांति को बना के कैसे रखें, तो आपको कुछ ना कुछ अपने अंदर मंत्र शब्दों को घुमाना पड़ेगा। जैसे कि अपन ने रामायण देखी थी, तो यहाँ वहाँ से रावण ने एक बाण छोड़ा, उसमें चंद्र बना था। फिर यहाँ से राम ने एक बाण छोड़ा, उसमें भी चंद्र बना था। अपनी रक्षा के लिए सामने वाले जिस शस्त्र शस्त्र का प्रयोग कर रहा है, आपको भी उसी शस्त्र का प्रयोग करना चाहिए। कैसे? वो शब्दों के बाण फेंक रहा है, आप भी शब्दों की ढाल बनाओ। वो क्या कह रहा है कि तुम्हारे पास दिमाग नहीं है, उसे कहना मत, कहोगे तो उसकी बात सही हो जाएगी। बैठ करके सोचना, ओम इग्नोराय नमः, पागल है साला, कहने दे, उसके कहने से कुछ हो रहा है क्या? अभी चुनाव आने वाले हैं, किसके? देश के। अब एक दूसरे के ऊपर कटाक्ष करेंगे, कौन? पार्टी के लोग। किसी को पप्पू बनाएंगे, किसी को चौकीदार बनाएंगे। क्या होगा इसके बाद? चुनाव हो जाएगा, पांच साल सब ठंडे बैठे रहेंगे, जिसका भाग्य है वो जीतेगा। अब क्या होगा? मेरा तो ये मानना है, उन दोनों व्यक्तियों की बातों को अंदर ना ले जाकर के अपन को ये सोचना चाहिए, पागल है साला, कौन जो लड़ रहा है ऐसा पागल है साला। और अगर उसमें आपको इन्वॉल्वमेंट में लिया जा रहा हो तो ओम इग्नोराय नमः बोलना, नहीं भैया, ना बाबा ना, ओम इग्नोराय नमः। ये देखो, आपको मैं बता रहा हूँ, <clears throat> अगर आपके पास मानसिक तनाव है तो आपकी जो सौ साल की उम्र है वो पचास भी नहीं बचेगी। और आपके पास अगर मेंटल पीस है तो अगर पचास साल जी रहे हो ना, अस्सी जी जाओगे। डॉक्टर कहता है अगर किसी की किडनी खराब है, किसी की लंग्स खराब है, डॉक्टर कहता है भैया ज़्यादा दिन जी नहीं पाओगे तुम, तुमको कैंसर हो गया है। तो सुन के ही आधा तो वहीं मर गया वो। अस्सी साल में से चालीस साल की आयु तो वहीं खत्म हो गई उसकी। अगर डॉक्टर को छोड़ करके वो अपने आप में will power बनाता है, अरे मैं तो जीऊंगा, डॉक्टर कहने से क्या होता है, पागल है साला, तो तुम जी जाओगे। मेरी इस बात को सभी पक्षों से समझना, एक ही पक्ष से मत समझना। मानसिक शांति से बड़ी कोई चीज नहीं। जैसे मिले, जहां मिले, जितने में मिले, उस मानसिक शांति को खरीद लो। जैसे मिले। व्यापार भी उतनी बढ़ाना जिसमें आपकी मानसिक शांति ना जाए, पढ़ाई भी वही करना जिसमें आपकी मानसिक शांति ना जाए, संबंध भी उतनी बनाना जिसमें आपकी मानसिक शांति ना जाए। अब आपने हर दिन नया दोस्त बना लिया, तीन सौ पैंसठ दिन में तीन सौ पैंसठ दोस्त बना लिए, कैसे मेंटेन करोगे? पहले के राजा महाराजा होते थे ताकतवर, वो करते थे पाँच पाँच दस दस बीस बीस विवाह। चक्रवर्ती करता था छियानवे हजार विवाह। उसके बाद इतनी ताकत थी, तुम्हारे पास है क्या? एक ही तो लग रहा कि कब चले जाए। इसलिए अगर आपके पास ताकत है तो वो काम लो, ताकत नहीं है तो वो काम मत लो। ताकत नहीं होना तो वहां हाथ मत डालना, हार मिलेगी, फिर हार के साथ मानसिक अशांति आती है, और वो जो मानसिक अशांति है वो सब कुछ लेके जाएगी। ये मान के चलना, मेरे हिसाब से सब कुछ होने पर भी आपके पास कुछ नहीं बचेगा। अच्छा, कुछ लोग क्या करते हैं कि वो अपने पुण्य से ज़्यादा चाह रखते हैं। मैंने एक व्यक्ति को देखा, वो साथ में पढ़ता था हमारे, सपने बड़े दिखता था हमेशा वो। अपने पास एक बंगला होगा, एक बढ़िया गाड़ी होगी, साइकिल नहीं है अभी, सेकेंड हैंड, ना साइकिल के लिए पैसे हैं। सपने क्या देख रहा है वो, अच्छी बात है, लेकिन सपने भी उतनी देखो जितना पूरे करने की तुम्हारी ताकत हो, तुम्हारे पास परिश्रम हो, तुम्हारी भावना हो। ऊपर ही सपने देखता था हमेशा वो, सत्ताईस साल की उम्र में राजा बन जाऊंगा। मिला सत्ताईस साल की उम्र में, क्या हुआ? तो वो स्थिति थी उसके पास, पुरानी सिटी हंड्रेड बजाज की, ठर्र ठर्र कर रही है, कुछ नहीं, जो की थी वो जिंदगी चल रही है। क्योंकि आपने सपने देख लिए तो परिश्रम भी तो करो।
तो कई लोग क्या करते हैं कि उनकी ताकत नहीं है वहां तक पहुंचने की, लेकिन सपने ऊंचे देखते हैं। तो मेरा उन लोगों से कहना है कि उतनी देखो जितना पूरी कर पाओ, क्योंकि मानसिक अशांति हो जाती है, और जहां मानसिक अशांति हुई तो जो चल रहा है वो सब डिस्टर्ब हो जाता है। तो क्यों ना पर अपने पुरुषार्थ जीवन के जो कुछ भी हैं वो अपनी मानसिक शांति के लिए करें। रहना कुछ भी नहीं है, घर बना लो, गाड़ी ले लो, बंगला बना लो, फैक्ट्री खोल लो, जो चाहे वो कर लो, आखिरी में रहना कुछ भी नहीं है। जो तुम पहने हो वो भी उतार लिया जाएगा, तो रहना कुछ नहीं है। तो क्या कुछ ना भी करें? नहीं नहीं, करना सब कुछ है, लेकिन मानसिक शांति के साथ। अगर आपको पांच व्यापार करना आप करो, लेकिन मानसिक शांति भंग होती तो छठवां मत खोलो, क्योंकि वो लोड आएगा, फिर अटैक आएगा, फिर तुम चले जाओ। तो जिंदगी ज्यादा कीमती है कि पैसा? मैं तो ये मानता हूं कि रिश्तेदारी हो कोई कीमती नहीं है, दोस्ती यारी हो कोई कीमती नहीं है, जिंदगी ज्यादा कीमती है। क्योंकि हम रहेंगे तब तो जिंदगी चलेगी ना, तुम ही नहीं हो तो इन सब का क्या जरूरत है। एक व्यक्ति उसका सब कुछ है, बस मर रहा है, नाती पोते हैं, बेटा है, बहू है, रिश्तेदार, अच्छा बड़ा कुटुंब है, नाम है, सम्मान, सब कुछ है, एक मिनट बाद मरने वाला है। इन सब का क्या करेगा वो, खाएगा क्या? भगवान जो है वो भूखा उठाता है, भूखा सुलाता नहीं है। रावण ने अपनी मानसिक शांति के विपरीत काम किया और राम ने मानसिक शांति के लिए काम किया। मतलब राम ने तो यही सोचा कि मुझे सीता चाहिए, रावण से युद्ध की कोई आवश्यकता नहीं है। और रावण ने कहा युद्ध कर लूंगा लेकिन सीता नहीं दूंगा। अड़ियल था, सो निपट गया। आशा करता हूं मेरी बात आपको समझ में आ रही होगी। जब भी आपको शब्द चुभे, क्योंकि क्या होता है कि सुई चुभाए कोई, तलवार लगाए कोई, चाकू घुसेड़े कोई पेट में आपके, इसमें कम तकलीफ है क्योंकि ये घाव भर जाएगा। नहीं भी भरा तो मर जाओगे और क्या होगा। लेकिन जो शब्दों के घाव होते हैं ना, वो रह जाते हैं। वो शब्दों के घाव हैं वो अंदर अंदर आपको सब खाली कर देते हैं। एक सांप था, बड़ा होशियार था, उसने क्या किया, छोटे से चूहे को निगल लिया डायरेक्ट। जो चूहे का मुंह था, यहाँ पहले मुंह पकड़ा और सांप ने उसको निगल लिया। सांप को लगा कि चूहा तो गया अंदर, अंदर अभी खत्म हो जाएगा, अपन जाके पेड़ में घूम जाएंगे। अब वो चूहा छोटा था, वो मरा नहीं। वो अंदर जाके देखता है कि बड़ा अंधेरा है। उसको याद आ गया कि अपन किसी कमरे में फंस जाओ तो कमरे के कोने से अपन खोद के बाहर निकल जाते हैं। उसने सांप के अंदर के पेट से कुरोतना चालू किया और सब देख रहे थे कि सांप ने चूहे को खा लिया और पांच मिनट बाद सांप तड़प रहा है और चूहा पेट खोल के बाहर निकल। ये सच घटना सुना रहा हूँ आपको मैं। एक मैं क्यों सुना रहा हूँ ये भी समझ ले। वो जो पहने दांत वाला खतरनाक चूहा था सांप के पेट में था, इसलिए सांप की मृत्यु हो गई। जो खतरनाक पहने दांतों वाले शब्द होते हैं वो आपके अंदर चले जाएंगे तो आपके जीवन की शांति की मृत्यु हो जाएगी। तो दूसरे के जो शब्द हैं उसको अंदर ले आने की कोई जरूरत नहीं है, और वो अंदर ना जाए उसके लिए क्या उपाय है? जब भी कोई आपसे कुछ भी कहे यही सोचना, पागल है साला। कोई बोले तुम्हारे सर के बाल कम हो गए, क्या सोचना? पागल है साला। कोई बोले तुम्हें कुछ नहीं आता, क्या सोचना? पागल है साला। मेरे पास भी कई ऐसे पागल आए। एक ने मुझसे कहा, पुरानी बात हो गई दो हज़ार चौदह पंद्रह की, बोले कि क्या दिन भर आप व्याकरण पढ़ते हो, कुछ और भी पढ़ा करो। तो मैंने तो यही सोचा मन में कि पागल है साला। मैंने उससे और मैंने क्या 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 मैंने उससे ये कहा कि देख भैया मेरे पास ज़्यादा दिमाग नहीं, मुझे कुछ ज़्यादा नहीं आता, तो मैं बस यही रामा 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 करके जीता हूँ, मुझे कुछ नहीं चाहिए। वो सोचता आपकी ज़िंदगी आगे कुछ भविष्य नहीं है। मैंने कहा हाँ मुझे कुछ आता भी नहीं है, दिमाग ही नहीं है, क्या करूँगा मैं। मैंने अंदर क्या सोचा, पागल है साला। वो फिर मेरे पास आया तीन साल बाद कि आप जो पढ़ रहे हो मुझे पढ़ा दो। फिर मैंने उसके मुंह पे बोला तू पागल है साला, अब तेरा कुछ नहीं हो सकता, तू जा। तो शब्द अगर आपके पास अंदर नहीं आए हैं तो आप बड़ा खुश मिजाज होकर जी सकते हो। हर समय हाजिर जवाबी होना जरूरी नहीं है, कई समय मौन रहें और खुद से बोलें कि तो पागल है, इसे क्या सुनना। जैसे रोड में एक व्यक्ति पागल घूम रहा हो, उससे बोलोगे कुछ, किनारे चलो, तुमको दो और लगा देगा मुंह के, उससे कुछ मत बोलो, अछेड़ा, don't touch. क्या सोचना, पागल है साला। Super mantra for life, super mantra for peace, ओम इग्नोराय नमः, पागल है साला। बस ये आपने अगर जीवन में उतार लिया तो जियोगे। पत्नी है, पति से कह रही गुटखा छोड़ दो, पति कह रहा क्यों, तुमको क्या दिक्कत हो रही है, नहीं छोड़ रहा है, क्या सोचना, पागल है साला। पत्नी कह रही पति से मंदिर जाओ, नहीं मान रहा है, क्या सोचना, पागल है साला। पति कह रहा है पत्नी से ये कर दो वो कर दो, पत्नी नहीं मान रही, क्या करें, ये सोचना पागल है साला, क्या कर सकते हैं। और कौन सा जिंदगी भर साथ, ये सब वो सब भूल जाओ, ये सब कहानी किस्सों की बात है कि सात फेरे लगाए हैं, सात समुंदर पार चलेंगे, कोई कुछ नहीं। इस भाव के बाद तुम्हारा अलग ट्रैक, उसका अलग ट्रैक, बस क्या सोचना, पागल है साला। अपनी मानसिक शांति को बना के रखो तो आप सुकून में रहोगे। कभी भी कहीं भी रहो, मानसिक शांति के साथ रहो तो ही आप मनुष्य रह पाओगे। सबसे अच्छा मंत्र है ओम इग्नोराय नमः, पागल है साला, भगवान महावीर स्वामी की।
नीति क्लास, नीति क्लास।
नीति क्लास।